Hello everyone, welcome to being a best teacher YouTube channel. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आज जो CRSU यूनिवर्सिटी में पेपर कंडक्ट हुआ है, अंडरस्टैंडिंग डिसिप्लिन्स एंड सब्जेक्ट्स, यानी कि पेपर 4B आज आपका कंडक्ट हुआ। कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर शेयर करें आप सभी का एग्जाम्स कैसा रहा एंड कितना आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ने जो है हेल्प किया। So let's begin with today's video. देखिए, सबसे पहली मेजर मिस्टेक तो जो हर पेपर में हमें देखने को मिल रही है, that is reappear only यहाँ पे लिखा हुआ था। नोट को आपको इग्नोर करना है। इसमें लिखा है कि कोई भी like attempt three questions in all और क्वेश्चन वन कंपलसरी है और हर एक यूनिट से आपको एक क्वेश्चन करना है। तो क्वेश्चन पेपर पहले प्रिंट हो गए थे, इस साल एग्जेम्पशन है तो ये आपका वर्क नहीं करेगा, ठीक है, तो इसको आप छोड़ दीजिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन है, write short notes on difference between interdisciplinary and multidisciplinary approach. I told you four marks से सिक्सटीन किसी में भी क्वेश्चन आ सकता है। B is uses of multimedia. निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अंतर अध्ययन तथा बहु अध्ययन क्षेत्र में अंतर और बहु आयाम की उपयोगिता। Question number two, describe the meaning, characteristics and nature of academic disciplines. I told you hundred percent guarantee के साथ ये क्वेश्चन जरूर आएगा, राइट। अध्ययन क्षेत्र के अर्थ, विशेषताओं तथा प्रकृति का वर्णन कीजिए। Question number three is describe the social foundation of curriculum at school level. देखिए, तीन तरह से जो है लाइक सोशल है एंड दो लेवल्स और दिए गए थे फाउंडेशन के बेसिकली। तो किसी पे भी क्वेश्चन आ जाता है, कई बार दो पे भी क्वेश्चन दे देता है एट एट मार्क्स में, बट इस बार हमें जो है सिक्सटीन में इंडिविजुअली एक ही फाउंडेशन पे क्वेश्चन देखने को मिला। स्कूली स्तर, स्तर पर पाठ्यक्रम निर्माण में सामाजिक आधार पर वर्णन कीजिए। Question number four is what do you mean by economic development? Explain the relationship between education and economic development of country. आर्थिक विकास से आप क्या समझते हैं? देश के आर्थिक विकास तथा शिक्षा से संबंध पर विवेचना कीजिए। Question number five is explain the concept and methods of acquiring knowledge. ये नॉलेज एंड करिकुलम वाला क्वेश्चन एग्जैक्ट रिपीट हो गया, ये तो बहुत अच्छा हुआ स्टूडेंट्स के लिए क्योंकि इजी क्वेश्चन भी ये था। ज्ञान के प्रत्यय एवं इसके प्राप्त करने के करने की विधियां का, विधियों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो ये आपका आज का क्वेश्चन पेपर था। मैं उम्मीद करती हूँ पेपर आपका अच्छा रहा होगा। Overall this paper is easy, very easy नहीं बोलेंगे क्योंकि दो क्वेश्चन जो हैं थोड़े से हटकर देखने को मिले हैं, कभी-कभी जो पूछे जाते हैं, तो मैं वेरी इजी नहीं बोल रही हूँ, बट ईजी था, ऐसा नहीं है मॉडरेट था या डिफिकल्ट था, ईजी पेपर आपका आया है। सो, कैसा रहा आपका पेपर कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। एंड आने वाली सीरीज़ में एग्जाम्स तक अभ्यास की हमारी सीरीज़ चल रही है, उसमें हम डिस्कस करेंगे जेंडर, स्कूल एंड सोसाइटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें। Thank you.